मैं आप देख रहे हैं इंडिया नीज्स स्वागत है नमस्कार्डश्यकू मैंने मरू रुभानिया आप सभी की दोस्त लाइफ कोच और अपनी प्यारी सी दोस्त समर के साथ इंडिया नीज्स में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करते हुश तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि कैसे आप अपनी लाइफ को इंप्रूव कर सकते हैं अच्छे से, लेकिन कैसे वो भी नुमेरो वानिया के साथ, तो वाने जी बहुत स्वागत है आपका हमारे स्टोर्ण में, थैंक यू सो मुझ सेमर, बहुत एक मेरी प्यारी सी दोस्त जो हमीशा मुझे सपोर्ट करती है, सारे मेसिजेज आप तक पहुचाने में, इंडिया न्यूस का बहुत बहुत थैंक यू, आज हम बात करते हैं कैसे हम अपनी लाइफ को इंप्रूव कर सकते हैं, कैसे हम अपनी लाइफ को और ज्यादा नॉमल से बिटर बना सकते हैं, आप लोग रोज ही कुछ ना कुछ एफर्ट्स करते हैं, बाट आज हम कुछ खास एफर्ट्स पर बात करते हैं. सबसे पहला एफर्ट, always be a student in life, learning की कोई age नहीं होती है, आप PhD 90 years में भी कर सकते हो और 40 years में भी कर सकते हो, provided आपके अंदर उतनी zeal होनी चाहिए, आपके अंदर उतनी spark होनी चाहिए, आपके अंदर उतनी fire होनी चाहिए कि आपको अपने life में कुछ ना कुछ करना है, don't be afraid of making mistakes तो क्या हुआ, अगर गिरोगी है, जब तक गिरोगी नहीं, तब तक चड़ना कैसे सीखोगे, तो गलतियां से बिल्कुल मट डरो, mistakes हमेशा हमारी life में जो challenges आते हैं, जो mistakes आती हैं, जो struggle आती है, वो हमेशा हमें ग्रूम कराने के लिए आती है, वो हमें एक और better इंसान बन दूसरों के पास नहीं है, और जो दूसरों के पास है, वो हमारे पास नहीं है, so it's a balance, सब किसी का exam paper different है, हमें किसी को भी judge नहीं करना है, don't judge others, don't blame your circumstances, circumstances को बदलने की power हमारे हाथ में बहुत अच्छे से होती है, अगर हमारी zeal है, spark है, gratitude है, ईश्वर को दिन रात अगर धन् है, हमेशा अपनी company, अच्छे दोस्तों के बीच में रखे, be grateful to your friends, उनी लोगों के साथ रही है, जो आपको life में uplift करते हैं, जीवन में ऊपर उठाते हैं, जिनसे आप कुछ नया सीखते हो, जो आपको motivate करते हैं, be enthusiastic about life, life के लिए इतना डल मत हुई है, चल रही है, कट रही ह आपके शब्दों का हमारे जीवन में बहुत जादा महत होता है, जो भी बोल रहे हो, बहुत जादा सोच समझ के बोलो, बहुत जादा ध्यान से बोलो, लोगों को praise करना से को, अपनी praise तो हम हमेशा ही करते हैं, अपना confidence तो हम हमेशा ही हाई रखते हैं, बढ़ दूसरों को कॉंपलिमेंट करना से को, क्या पता आपका कौन सा कॉंपलिमेंट किसी और की लाइफ पदल दे, अब जैसे आज हमारी समर इतनी प्यारी लग रही है, तो मैं आतरी उने कॉंपलिमेंट किया, that you are looking so beautiful today, तो आपके कॉंपलिमेंट से क्या फरक पड़ रहा है, तो आपको पॉजिटिव लोगों के बीच में रहो, प्रेयर्स करो, ग्राइटिव भेजो, अपने सब कॉंपलिमेंट करते रहो हमेशा, yes you can do it, yes you can do it, be a student, learn to take challenges, risk analysis करना से को अपनी लाइफ में, जितना जादा आप रिस्क उठाएंगे, उतना जादा आप अपनी लाइफ में ग्रो करेंगे, तो इनी सब शब्दों के साथ मैं अपनी वानी को विराम देती हूँ, आप सभी को मेरा धेर सारा प्यार, नमस्कार, निमारो वानिया, signing off, love you all, इंडिया न्यूस के सभी दर्शुकों को, बहुत सारा थांक्यू, तो दोस्तों, जब सी वानिया जी हमारे इस्टो हैं या कैसे लोगों से बाते करने हैं, तो बहुत को सीखा है, I hope कि आपको भी काफी अच्छी नगवें होगी इनके उपाय और इनके संजेशन, तो ऐसे ही प्रोग्राम देखने के लिए आप परेंगे, इंडिया नियूस फैमली गुरू के साथ, नमस्कार!